Hello Friends, मैं हूँ मुर्तजा अली खान, जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने एक सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें मैं क्लासिक फिल्म और क्लासिक सीरीज पर बात कर रहा हूँ और इसी में आज मैं आपके लिए लेका हूँ एक बहुत ही खास फिल्म सर्जियो लियोनी की 1966 की मास्टरपीस दे गुड दे बैड अगली अगर दे गुड दे बैड अगली की बात करें तो बेसिकली एक स्पैगेटी वेस्टन है जिसको के वन अद बेस्पैगेटी वेस्टन एवर मेड माना जाता है और ये कहानी है तीन लोगों की इन उलाएवन आइज और अगली हो गया तो अगर मैं आपको एक उवर्वियू दियूं इसका प्लोट का तो सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि टूको यहाँ पे एक Outlaw है, Blondie जो है basically एक Bounty Hunter है और जो Angel Eyes है वो एक Assassin है, Angel Eyes जो है वो अपना एक Mission पूरा करने जा रहे होते हैं तो उनको पता चलता है कि एक बहुत बड़ा खजाना जिसकी सोने में कीमत है, बेश कीमती खजाना जो है वो उनको मिल सकता है और उस खजाने तक पहुचने के लिए वो लाशे बिछा देते हैं, साथी साथ यहाँ टूको और Blondie की बीच में एक कमाल की Understanding चल रही होती है, तो कि टूको के सर पर इनाम होता है, तो Blondie अक्सर उनको पकड़ के Arrest करवा देते हैं, और Arrest करवाने के बाद वो ही उनको छुडवा भी देते है Price Money collect करने के बाद, तो सबसे पहले 1000 डालर उनके सर पर इनाम होता है, पिर पहली बार छुडवाते हैं, तो 2000 डालर हो जाता है, तो तीसरी बार 3000 डालर हो जाता है, लेकिन जब 3000 डालर इनाम हो जाता है, तो टूको कहीं ना कहीं फस जाते हैं, ब्लॉंडी की एक चाल में, कु अगर हिम्मत करेगा तो पहुंची जाएगा शहर जो कहीं हैं से 70 किलोमेटर दूर है अब जो टूको है वो बदला लेना चाहता है ब्लॉंडी का किसी तरह से बच जाता है शहर पहुंच जाता है और एक दिन ब्लॉंडी उसके हट्ते चड़ जाता है और ब्लॉंडी को एक ब मरी आहलत में होता है तो रास्ते में ठकरा जाता है बिल कार्सन नाम के आदमी से बिल कार्सन वो बंदा है जो उस खजाने का रास जानता है जिसके पीछे इंजल आइज लगा है और मरते मरते बिल कार्सन ब्लॉंडी को बता जाता है वो खजाना कहां चुपा है अब जब को ये realize होता है कि blondie को एक बहुत बड़े खजाने का रास पता है तो वो मजबूर हो जाता है ब्लॉंडी को बचाने के लिए ब्लॉंडी उसे कहता है कि अगर तुम चाहते हो तुम जिन्दगी में इस तरह से गरीबी नहीं देखना चाहते हो तो तुम्हें मुझे बचाना प पर रास्ते में उनको एक ग्रे कपड़े पहने वे आर्मी मिलती है और उनको लगता है कि शायद वो भी हमारी तरह कॉंफिर्डरेट है तो बड़े-बड़े नारे लगाने लगते हैं कॉंफिर्डरेट के फेवर में और यूनियं के खिलाफ पता चलता है जो उनकी ड्रेस है वो अच्छिली में ग्रे नहीं है वो डस की वज़े से ग्रे लगरी थी तो जब वो अपनी डस जाड़ते हैं तो बलू के लगे ड्रेस हो जाती है सरजी लियोनी यहाँ पे बहुत strong commentary करके बताना चाहते हैं कि बात grey और blue में नहीं है फरक grey और blue में नहीं है union और confidancy में कोई फरक नहीं है दोनों एक ही तरह की mission पर हैं जीतना चाहते हैं अपने दुष्मन को मिटाना चाहते हैं at all cost और यह जो color है dress का यह उनको differentiate नहीं करता दोनों एकी तरह से barbaric ways में humanity की जो हदे हैं उसको cross कर रहे हैं आगी जब union वाले इनको पकड़ के अपनी jail में लेके जाते हैं तो वहाँ पे इनका सामना होता है angel eyes से और angel eyes को अब तक पता चल चुका है कि टूको और blondie को खजाने का पता है तो वो टूको को बहुत ज़दा torture कराता है और पूरी तरह से तोड़ देता है वो जो union का soldier जिसने उसको पकड़ा होता है उसको वो मार देता है और train की नीचे अपनी जो उसकी हटकड़ी है वो रख्यों उस हटकड़ी को तोड़ देता है और आजाद हो जाता है तो अब ये तीनों आगे बढ़ रहे होते हैं और रास्ते में एक जगा जाके ये मिलते हैं और वहाँ पे इस फिल्म का बहुत जादा famous ट्रोयल सीक्विंस आता है आपने डोयल के बारे में सुना ही होगा जब दो लोग showdown करते हैं यहाँ पे ट्रोयल का सीक्विंस है और य यह फिल्म elevate करता है इलियोनी की जो एक master storyteller की image है उसको establish करता है यहाँ पे लियोनी ने जिस तरह के close-ups का use किया है, super close-ups का use किया है, camera moments का use किया है, Sergio लियोनी का जो famous collaboration है N.U. Morricone के साथ उसके music की जलक हमें है दिखती है और किस तरह से वो कमाल की तरीके से वो montages का use करते वे इसको जो पूरे sequence को build करते हैं, जो tension है इस sequence में वो आपकी सासे रोग देती है, तो बहुत ही कमाल की ending है, बहुत ही exhilarating ending है, यह ending इतनी ज़्यादा satisfying है कि जब आप घर जाते हैं तो आपको realize होता है कि आपने complete journey का experience किया है और probably जो उसका troll sequence है, जो उसकी ending है और जो बहुत ही कमाल की जो storytelling है, Sergio Leone की वो इस film को कमाल का बनाता है, अब देखिए, अलग-अलग characters की बीच में किस तरह की exchanges होते रहते हैं, उनकी chemistry जो है ever evolving है, storytelling की brilliance इसमें देखती है, आज तो हम long form storytelling का लुट फोटाते ही हैं, हम देखते हैं कैसे-कैसे characters को develop किया जाता है, और cinema में storytelling का potential, character development का potential, जो है, I think good, the bad and the ugly जैसी film बहुत शांदार तरीके से दिखाती है, ये एक film epic है, ये masterpiece है, और Sergio Leone की one of the greatest films है, the good, the bad and the ugly एक spaghetti western मानी जाती है, और one of the best spaghetti westerns मानी जाती है, spaghetti western की बात करें तो western का एक sub-genre है, उस जमाने का जो American old west था, जी हां, बात कर रहा हूं, late 19th century और early 20th century America की, जहां पर frontiers में उस जमाने में बहुत बड़े-बड़े कमाल के outlaws हुआ करते थे, bounty hunters हुआ करते थे, जिनके बारे में बड़े-बड़े legends लिखे गए हैं, जो myth और fact को divide कर देते हैं, जिनके बारे में कुछ लोग कहते हैं कि शायद वो सबसे बड़े hero हैं, कुछ पूजा करते हैं, कुछ लोग उनको outlaw कहते हैं, कुछ लोग उनकी पूजा करते हैं, spaghetti western उन films पे लागू होता था, जो योरोप में बना करती थी, mid 1960s में, और mostly इनकी shooting होती थी, Spanish desert में, और local actors यूज़ करती थी, योरोप में, कुछ American जानेवानी actors भी इसके साथ associated थे, Clint Eastwood, Lee वैंकली, इलाय वॉलाग जैसे, पर जाधतर ये जो local actors उनको यूज़ करती थी, Italy से, Spain से भी actors यूज़ होते थे, उनके hardened faces के लिए, बहुत जादा realistic touch के लिए, अक्षर यूज़ किया जाता था, पर अगर spaghetti western as a genre की popularity की बात करें, तो इसकी credit जाता है, Sergio Leone और उनकी film A Fistful of Dollars को, Fistful of Dollars की box office success और उसकी popularity की वज़े से, और भी Italian filmmakers आ गया है, यह योरोप में और जगह भी filmmakers आ गया है, और उन्होंने इस तरह की western बनानी शुरू करी, और यहाँ पे जो ideals थे, उन ideals पे flip किया, अगर American Old West की बात करें, तो वहाँ पे कुछ myths होती थी, कुछ hero को लेके understanding होती थी, कुछ villain को लेके understanding होती थी, जो dark है, और जो white है, वो बहुत clearly दिख जाता था, hero good था, और जो villain था, वो bad था, पर इन westerns ने थोड़ा सा उसको flip किया, अब good और bad के बीच की line जो थी, वो fade होने लगी, और gray का introduction हुआ, अब हमें बहुत ही जादा dark themes और motifs के साथ introduction हुआ हमा westerns में, old west के साथ कभी associate ही नहीं करे थे, यहाँ पर हमें backstabbers दिखते हैं, यहाँ पर हमें greedy लोग लिखते हैं, यहाँ पर हमें revenge seekers दिखते हैं, यहाँ पर हमें हर तना के वो characters दिखते हैं, humanity की बिलकुल जो चरम है, उस पे पहुँच चुके हैं, और good और bad के बीच में अब कोई difference नहीं रहा है, तो यह कमाल की चीज़ है spaghetti westerns के बारे में, और spaghetti westerns की एक और खासियत है, कि हालकि यह set तो American Civil War या उससे थोड़ा सा पहले है, उसके थोड़ा बाद ही होती थी, पर यहाँ पर जो खास तोर पर जो spaghetti westerns American Civil War में set है, वहाँ पर वो union को अच्छी light और confidency को अगर आप American Civil War को समझना चाहते हैं, तो मैं आपको यह बता देना चाहता हूँ, कि from 1861 to 1865, America दो पार्ट में एक तरह से डिवाइड हो गया था, जो northern states थे, अमेरिका के, वो the union का पार्ट थे, और जो southern states थे, वो the confidency का पार्ट थे, और confidency और union के बीच में चार साल यह civil war चली है, बहुत सार एशूस थे, डिफरेंसे के, नौर्थ और साउथ के बीच में, और सबसे बड़ा जो reason था, जो इन लोगों को इस लड़ाई के लिए मजबूर करा था, वो था slavery, southern states जो थे, वो slavery को support करते थे, slavery उनकी foundation थी, cotton plantation में जो slavery का जो tradition था, वो सालों से चला आ रहा था, और north के लोग इसको abolish करना चाते थे, और Abraham Lincoln जो union के president जब बनते हैं वो, तो कि civil war चलती है, और 4 साल तक चलती है, और इसका end होता है, union की जीत में, confidence के हार में, और end में, slavery abolish हो जाती है, पेगटी westerns को अगर हम study करें, तो हमें बहुत ज़ादा native Americans या उनसे जो stories हैं, वो देखने को नहीं मिलती, focus ज़ादा तर bounty hunters, outlaws पर यह होता है, और उस तरह के areas में यह डल्व करती है, पर अगर spaghetti westerns के great film में किसकी बात करें, तो Sergio Leone के साथ एक और नाम यहाँ पर जाता है, वो है Sergio Corbucci का, जिन्होंने भी बहुत कमाल कमाल की westerns बनाई, जिनमें शामिल है, उनकी masterpiece, The Great Silence, साथ इसाथ जैंगो, जिसको के reboot किया था, Quantum Tarantino ने जैंगो Unchained की ना Money का भी जो style था, वो काफी ज़ादा high violence माना जाता है, लेकिन Corbucci का style और ज़ादा over the top और exaggerated था, और अकसर कहानिया ज़ादा dark होती थी, तो Quantum Tarantino ने दोनों से inspiration ली है, उनकी films में हमें Sergio Leone का असर भी देखता है, और साथी साथ Sergio Corbucci का असर भी देखता है, और यह दोनों filmmakers ने Western को नहीं सरफ flip किया, बलके Western को revive भी किया, यह हमें समझना होगा, 60s आते आते Western जो genre था, जो America का सबसे ज़ादा favorite genre है, और जो America का ही created genre है, वो धीरे धीरे, it was dying a slow death, क्योंकि वो genre जो था अब इतना ज़ादा explore किया जा चुका था, कि उसमें कुछ नया करने को नहीं था, और darker themes जब spaghetti westerns ले के आई, तो इसने कहीं ना कहीं western genre को revive किया, हाला कि जब इस spaghetti westerns आई तो जो Americans थे, वो इनसका मजाक उड़ाया करते थे, spaghetti word भी derogatory term में use होता था, कि मतलब standard जिस भी western का उतना नहीं है, क्योंकि यह low budget films हुआ करती थी, Hollywood के budget को compete नहीं कर पाती थी, तो इस spaghetti term ए जैसे ही, revisionist westerns का जनम हुआ, और revisionist westerns की अगर बात करें, तो Sam Peckinpa की The Wild Bunch हमें याद आती है, या Pat Garrett, Billy Duckett याद आती है, और इस तरह की बहुत कमाल कमाल की film में आगे जाके, Clint Eastwood ने भी बनाई, तो यह सारी जो revisionist westerns हैं, somewhere यह possible इसलिए हुई, क्योंकि सर्जियो लियोनी, और बाकी बहुत सारे film makers ने स्पेगेटी westerns को एक अलग पहचान दी, और उस पहचान की वज़े से westerns genre जो मर रहा था, या मरने की कगार पे था, उसको दुबारा एक नया जनम मिला, revisionist westerns के form में, अगर मैं स्पेगेटी westerns की बात करूँ, तो स्पेगेटी westerns में लियोनी औ जिसका पहला पार्ट है, फिस्फल ओ डॉलर, सेकिंड पार्ट है, फॉर फ्यू डॉलर्स मोर, और उसका थर्ड पार्ट है, तगूट दा बैड अगली, और गूट दा बैड अगली, प्रॉबबली ग्रेटेस स्पेगेटी westerns भी है, बहुत जादा कॉंपलेक्स है, अगर ह इस फिल्म को कमाल का बनाता है, और सरजी लियॉनी की मास्टर पीस है, अन्डाटिडली ये परफॉर्मेंस के लिए भी जाने जाती है, क्लिंट इस्फुट का जो मैन विद नो नेम का जो करेक्टर है, उसका ये एक ग्रैंड कमपलीशन है, इसके बाद कभी भी क्लिंट इ वेस्टन्स को वे इज़त मिलती है, तो जरूर इलायव अलाग को एक आसकर मिलता, अतनी कमाल की परफॉर्मेंस है, और बार बार उन्होंने अपनी जान भी दाओं पे लगाई है, तकरीबन दो या तीन बार नियर डेथ एक्सपिरियंस से गुजरे, और ली वैंक लीफ की जो उन्होंने पोर्ट्रेल किया, सच में उन्होंने परसॉनिफाय किया है, कि बैड क्या होता है, और बहुत ही कमाल का उनका स्क्रीन प्रेजन्स है, जो नेगिटिव स्पेस में, ली मारवेन और ली वैंक लीफ से ज़्यादा बड़े करेक्टर, एक्टर्स आपको है उनका शिकार, गुट दा बैड अन दा अगली एक बहुत ही महान स्पेगटी वैस्टर्न है, और आज के टाइम में सिर्फ कोई ग्रेट स्पेगटी वैस्टर्न ही नहीं कहा जाता, एक ग्रेट वैस्टर्स में इसका शुमार है, इन्फैक अगर किसी भी जगा जाएंगे और आल टाइम ग्रेट वैस्टर्न की लिस्ट देखेंगे, तो आपको उसमें गुट दा बैड अन दा अगली इनेविटेबली दिखेगी, दिखेगी, इतनी ज़ादा ग्रेट फिल्म है यह अगर गुट दा बैड अगली की बात की जाए, और एन्यू मौरी कौनी के कमाल क स्कोर की बात ना की जाए, तो शायद कोई भी रिव्यू, कोई भी इनेलिसिस अदूरा रह जाएगा, गुट दा बैड अन दा अगली को, गुट दा बैड अगली की ब्रिलियंस जो है, उसके साथ सिनॉनिमस है, यह फेमस बैक ग्रॉंड म्यूजिक, जब भी आप सुनते ह आपके दिमाग में कावबाय और वेस्टन अपने आप आ जाता है, ओर दा येर्स इसकी पॉपॉलरिटी काम नहीं हुई, बलके बड़ी है, और यह स्कोर एकदम कमाल का है, जैसे अलग अलग तरह से लेट मोटिव्स यूज़ किया है, गुट दा बैड अन दा अगली की मे ग्राउंड म्यूजिक बच्चता है, हम समझ जाते हैं कि मूवी एक अलग लेवल पर जाने वाली है, इसी नहीं बैग्राउंड स्कूर की इंपॉर्टेंस, अगर हमें समझ नहीं हो तो एन्यों मौरिकॉनी का म्यूजिक और खास तोर गुट दा बैड अन दा अगली में उ एक कमाल का बैग्राउंड म्यूजिक बच्चता है और जब पूरा उसका चकर ले रहा है और वो बॉकलाया हुआ है कि कौन सी वो ग्रेव है, तो अपनी एमोशन्स को आप एक थ्रिल और एकसाइटमेंट को रोक नहीं पाते और पूरी आपकी बॉड़ी इसके साथ इसके जोड़ी भी, एक्चुली में ये आर्मी ने ब्रिज बिल्ड किया था और जब पहली बार ब्रिज ब्लो होता है तो जो कैमरा परसन है किसी मिस कम्मुनिकेशन की वज़ए से कैमरा रोल करना भूल जाते हैं, पूरा ब्रिज ब्लो हो जाता है पर वो कैमरे पर कैप्चर नह हैं, इंप्रेसिव विजवल्स है और जब आपको पता चलता है कि एक रियल ब्रिज है तो उसको और जादा एलिवेट कर देता है सीक्वेंस, तो ये थी मेरी आज की पेशकर आपके लिए बहुत जल्दी हाजिर होगा एक और क्लासिक के साथ, मेरे यूट्यूब चैनल को स जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आपके इंबॉक्स में हैं